हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम लोग draftman civil के ट्रेड थ्योरी के फर्स्ट ईयर के क्वेश्चन को करने वाले हैं, जो कि आपका सीबीटी एग्जाम जो कि ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2021 का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आईटीआई का हुआ है वो उसका है। यदि आपका भी draftman civil फर्स्ट ईयर का पेपर अभी नहीं हुआ है तो ये वीडियो देख लीजिए, जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा कि draftman civil से किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। और सबसे खास बात की जो 70 से 80% क्वेश्चन होते हैं ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पेपर से ही आते हैं। तो ये सीबीटी का एग्ज़ाम जो अभी हुआ है रिसेंटली वो उसी का है। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन को करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे आपका जो पहला क्वेश्चन था वो ट्रेड थ्योरी का था, उसके बाद एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का था और वर्कशॉप कैलकुलेशन तक का था। ट्रेड थ्योरी से 40 क्वेश्चन आए थे, एम्प्लॉयबिलिटी से 20 और वर्कशॉप कैलकुलेशन से 20। लेकिन इस बार ये सारी चीज़ें अलग अलग होने वाली हैं। तो हम यहाँ पे ट्रेड थ्योरी की बात करेंगे। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन को ऑलरेडी मैंने पहले ही करा दिया है। यदि आपको ये वीडियो देखना होगा एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन फर्स्ट ईयर का, तो लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन के क्वेश्चन पेपर को देख सकते हैं। हम इस वीडियो में सिर्फ आप लोगों को draftman civil के ट्रेड थ्योरी के फर्स्ट ईयर के क्वेश्चन को दिखाएंगे, सिर्फ उसी पे डिस्कस भी करेंगे। तो यहाँ से एक सौ एक से लेकर 40 तक जो क्वेश्चन है एम्प्लॉयबिलिटी के 20 क्वेश्चन और 20 क्वेश्चन वर्कशॉप कैलकुलेशन के। हम 41 नंबर क्वेश्चन से करेंगे, जो कि आपका draftman civil का क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट होता है। तो चलिए जो पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, इसका अगर आंसर पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे अपने आंसर को। पहला जो क्वेश्चन है दिया है, what is one end or both end corner cut in plan of step. किसमें एक कदम के प्लान में एक छोर या दोनों छोरों को सिरों को काट दिया जाता है? तो स्प्लेड यानी स्प्लेड सिस्टम में जो होता है एक कदम के प्लान को एक छोर से या दोनों छोरों से क्या कर दिया जाता है, काट दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 42 नंबर दिया है, what is the name of part mark as X. X के जो डिनोट किया गया है यहाँ पे, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम क्या है, ये है स्कोटिया। स्कोटिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 43 नंबर दिया है, which floor is applied with the thin coat of cement cow dung. Cement गाय गोबर के पतले कोट के साथ कौन सी मंजिल लगाई जाती है? तो ये मंजिल लगाई जाती है मड फ्लोर यानी कि कीचड़ का फर्श। करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए सीमेंट जो होता है गाय का गोबर का जो पोताई होती है उसी को बोला जाता है। तो ये क्या होता है, मड फ्लोर यानी कि जो कीचड़ के फर्श होते हैं उस पर लगाया जाता है गाय के गोबर से। बहुत सी जगह आप लोग देखे होंगे गांव वगैरह में ज़्यादा यूज होते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे फोर्टी फोर नंबर दिया what is the unit of electrical resistance. विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या होती है? तो विद्युत प्रतिरोध की इकाई जो होता है ओम होता है और ओम का सिंबल कुछ इस प्रकार होता है ना। अगला क्वेश्चन फोर्टी फाइव नंबर देख लीजिए, दिया which is form of disintegrated rock with building material. निर्माण सामग्री के साथ विघटित चट्टान का एक रूप कौन सा है? तो विघटित चट्टान का एक रूप है यह है मुरम। करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फोर्टी सिक्स नंबर दिया है what is the maximum range of distance between vertical channel. ऊर्ध्वाधर चैनलों के बीच की दूरी की अधिकतम सीमा क्या होती है? तो ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर चैनलों के बीच की अधिकतम जो दूरी होती है वो होता है सौ से एक सौ बीस मिलीमीटर। करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे फोर्टी सेवन नंबर दिया what is the term refer as fixing of the small timber battens to timber walls with lath and boards are nailed to it. छोटी लकड़ी की बेटन को लकड़ी की दीवारों और लाठियों को ठीक करने के लिए निर्दिष्ट शब्द को किस पर आधारित होता है? तो ये आधारित होता है स्टडिंग पे। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है what is the technical term for the process of bring the vertical axis of the theodolite immediately over a mark or station point. Theodolite की ऊर्ध्वाधर धुरी को किसी निशान या स्टेशन बिंदु पर लाने की प्रक्रिया के लिए तकनीकी शब्द क्या है? तो तकनीकी शब्द होता है सेंटरिंग। करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फोर्टी नाइन नंबर दिया है what is the purpose of using theodolite primary. मुख्य रूप से थियोडोलाइट का उपयोग करने का उद्देश्य क्या होता है? तो थियोडोलाइट का उपयोग करने क्यों किया जाता है? तो ये क्षैतिज ऊर्ध्वाधर कोणों को मापने के लिए किया जाता है, to measure the horizontal and vertical angle. ठीक है, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज कोणों को मापने के लिए किया जाता है इसका प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे पचास नंबर दिया है what measurement are plotted to a plan or a map. किसी योजना या नक्शे में क्या मापा माप दिया जाता है? तो किसी योजना या नक्शे में क्या मापा जाता है? तो वो लीनियर एंड एंगुलर मेजरमेंट किया जाता है, रैखिक और कोणीय माप नापा जाता है किसी भी योजना या नक्शे की माप में। अगला क्वेश्चन देखेंगे फिफ्टी वन नंबर दिया what is the name of the levelling instrument. ये लेवलिंग इंस्ट्रूमेंट जो दिखाया गया है इसका क्या नाम है? तो इस ले, ले, लेवलिंग इंस्ट्रूमेंट का जो नाम है वो है dummy level. Correct answer A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फिफ्टी टू नंबर दिया है which column is use the first entry in the level book page. Level book page में प्रथम पृष्ठ के लिए किस स्तंभ का उपयोग किया जाता है? तो प्र, प्रथम प्रविष्टि के लिए जो स्तंभ का उपयोग में लाया जाता है वो है back side. Correct answer B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दिया है what is the name of term that is the this method of survey it is less costly than other type of survey. शब्द का नाम क्या है कि सर्वेक्षण की इस पद्धति में यह अन्य प्रकार के सर्वेक्षण की तुलना में कम महंगा होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है A one, one of the advantage of the plan table survey, correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the colour of road metal bridge. Road metal bridge का रंग क्या है? तो रोड मेटल ब्रिज का जो रंग होता है वो बर्न्ट साइन होता है, गहरे ब्राउन रंग का होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा रोड मेटल ब्रिज का रंग गहरे ब्राउन कलर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 55 नंबर दिया है what is the name of level which does not required any protection from the sun. उस लेवल का नाम क्या है जिसे सूर्य से कोई सुरक्षा की आवश्यकता नहीं होती है? तो वो सुरक्षा ऑटो लेवल इसको कहते हैं। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा ऑटो लेवल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दिया है which method is more accurate in plotting a compass survey. Compass सर्वेक्षण में प्लाटिंग के लिए कौन सी विधि अधिक सटीक है? तो ये जो विधि प्रयोग में लाई जाती है कंपास सर्वेक्षण में वो है रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट मेथड, यानी कि आयताकार कोऑर्डिनेट विधि जो है ये कंपास सर्वेक्षण प्लॉटिंग में विधि में अधिक सटीक बताता है। अगला क्वेश्चन 57 नंबर दिया है what is the name of roof. इस रूफ का नाम क्या है जो इस प्रकार बनाया गया है? तो इस छत का नाम है steel frame dome. Steel frame dome correct answer हो जाएगा, स्टील का फ्रेम गुंबद है ये। अगला क्वेश्चन देखेंगे 58 नंबर दिया है which is location attraction in compass survey. Compass सर्वेक्षण में किससे लोकल अट्रैक्शन होता है? तो कंपास सर्वेक्षण में जो लोकल अट्रैक्शन होता है वो है स्टील स्ट्रक्चर, यानी कि इस्पात की संरचना, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 59 नंबर दिया है what is the length of metallic tape available in metre. यदि धातु टेप मीटर में उपलब्ध है तो लंबाई क्या है? तो धातु टेप मीटर में यदि तो उसकी लंबाई जो होता है वो होता है 15 मीटर से 30 मीटर ना, 15 मीटर और 30 मीटर जो टेप होता है ना, मीटर टेप जिसे नापा जाता है वो 15 मीटर का होता है या 30 मीटर का, अलग अलग साइज में। अगला क्वेश्चन देखेंगे what is the offset that measure other than right angle to the chain line from the object. वह ऑफसेट क्या है जो ऑब्जेक्ट से चेन लाइन का समकोण के अलावा अन्य कोण मापता है? तो ये है ऑब्लिक ऑफसेट, ठीक है, ऑब्लिक ऑफसेट करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे sixty one number, sixty one number का क्वेश्चन है What is the line that lies on the level surface and normal to the plumb line at all point. वह कौन सा, कौन सी रेखा है जो एक लेवल की सतह पर स्थित है और सभी बिंदुओं पर लंब रेखा के लिए सामान्य है? तो ये लेवल लाइन जो होता है, लेवल लाइन जो एक लेवल की सतह पर स्थित होता है और सभी बिंदुओं पर लंब रेखाओं के लिए सामान्य होता है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी टू नंबर दिया है, which rigid board is known as pressed board. किस कठोर बोर्ड को प्रेस बोर्ड के रूप में जाना जाता है? तो ये है फाइबर बोर्ड के रूप में इसे जाना जाता है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी थ्री नंबर दिया है, what is the defect due to seasoning in timber. लकड़ी में सीजनिंग के कारण होने वाला दोष कौन सा है? तो ये लकड़ी है, इसमें सीजनिंग के कारण कौन सा दोष आता है? तो ये दोष आता है कप टाइप का बन जाता है। ये कैसा बना हुआ है? कप टाइप का आकार ले लेता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी फोर नंबर दिया है, what is the name of stone joint. पत्थर के जोड़ का नाम बताइए। कुछ जोड़ इस प्रकार जो बना है, इस जोड़ का नाम बताना है। तो ये जोड़ है बट जॉइंट। ये कौन सा जोड़ है? Butt joint. देखिए बट जॉइंट में क्या होता है, दो जोड़े होती हैं, ये एक दूसरे के ऊपर ना होकर ऐसे रहती हैं, और जब ऐसा जोड़ आता है जो कि एक दूसरे के ऊपर लैप हो जाती है, ओवरलैप जॉइंट इसे बोलते हैं ना, यानी कि लैप जॉइंट इसको बोलते हैं। बाकी अगर ये कुछ इस प्रकार एक दूसरे के ऊपर लैप नहीं कर रहा है तो ये होता है butt joint. Correct answer B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी फाइव नंबर दिया, what is the ratio of CC use in R C C lintel. RCC lintel में प्रयुक्त सीमेंट कंक्रीट का अनुपात कितना होता है? तो आरसीसी लिंटेल में प्रयुक्त सीमेंट कंक्रीट का जो होता है one ratio two ratio four होता है ना। अगला क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी सिक्स नंबर दिया है, what is term to perpendicular distance between intrados and extrados. Intrados और एक्स्ट्राडोस के बीच लंबवत दूरी क्या कहलाता है? तो इंट्राडोस और एक्स्ट्राडोस बीच लंबवत दूरी जो होता है वो होता है डेप्थ, गहराई होता है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what is the name of lintel. Lintel का नाम क्या है? इस लिंटेल का नाम क्या है? तो इस लिंटेल का नाम है स्टोन लिंटेल। कौन सा? स्टोन लिंटेल है। अगला क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी एट नंबर दिया है, what is the arch constructed over a wooden joist or flat arch. लकड़ी के जोस्ट या फ्लैट आर्क पर निर्मित आर्क क्या है? तो निर्मित आर्क जो होता है यह है रिलीविंग आर्क, यानी कि करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटी नाइन नंबर दिया है, What is the common wall thickness for fire resistance, आग प्रतिरोध के लिए क्या सही है दिया है। What is the common wall thickness for fibre resistance, जो फाइबर रेजिस्टेंस होता है उसके जो दीवार होती है उसकी थिकनेस कितनी होती है, तो उसका थिकनेस 20 होता है। करेक्ट आंसर 20 हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे 70 नंबर दिया है what is the name of damp proofing method, नम प्रूफिंग विधि का क्या नाम है। ये प्रूफिंग विधि दिखाई गई है, इस प्रूफिंग विधि का क्या नाम है, तो इसका नाम है ट्रीटमेंट टू एक्सटर्नल वाल्स, यानी कि ये क्या किया जा रहा है, बाहरी दीवार के लिए उपचार किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 71 नंबर दिया है what is the name part mark as X, X के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है, ये एक्स है, इसको इस चिन्हित भाग का नाम क्या है, तो इसका नाम है हार्ट ब्यूटन कोटिंग, गर्म कोलतार कोटिंग। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 72 नंबर दिया है विच इसको इसका fold is suitable if the construction work is to be carried out for upper floor, कौन सा मचान उपयुक्त है यदि ऊपरी मंजिलों के निर्माण कार्य किया जाना है तो, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो नीडल इसका फोल्डिंग हो जाएगा, यानी कि नीडल का मचान करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 73 नंबर दिया है which soil observation method belong to electrical resistivity, मिट्टी के अवलोकन की कौन सी विधि विद्युत प्रतिरोधक से संबंधित होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जियो फिजिकल, यानी कि भूभौतिकीय करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 74 नंबर पे। 74 नंबर का क्वेश्चन है what is the depth of trench while box sheeting carried out in timber in loose soil, ढीली मिट्टी में लकड़ी में बॉक्स सीटिंग करते समय खाई की गहराई क्या होती है, तो खाई की जो गहराई होती है वो four M M cut four metre correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है what is the minimum distance between building and a tree, भवन और पेड़ के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए। एक भवन से पेड़ की न्यूनतम जो दूरी होनी चाहिए वो है आठ मीटर। आठ मीटर से कम दूरी पे घर नहीं बनाना चाहिए, या तो पेड़ को कटवा दीजिए। अगला क्वेश्चन है which cement is more suitable for the construction of chemical plant and furnace, रासायनिक संयंत्र और भट्टी के निर्माण के लिए कौन से सीमेंट अधिक उपयोग है, तो रासायनिक संयंत्र और भट्टी के निर्माण के लिए जो सीमेंट उपयोग में लाया जाता है वो है हाई एलुमिना सीमेंट, उच्च एलुमिना सीमेंट। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 77 नंबर दिया है what is the name of foundation that is due to heavy inflow seepage and Not possible to excavate and trenches and keep them dry. उस नींव का नाम क्या है जो भारी बाढ़ के लिए खाइयों की खुदाई और उन्हें सूखा रखने के लिए होते हैं? उस नींव का नाम है पाइल फाउंडेशन। करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 78 number, which lime is use to construct the masonry. चिनाई के निर्माण के लिए किस चूने का उपयोग किया जाता है? तो चिनाई के लिए जो प्रयोग में लाते हैं चूना वो है क्लास बी। करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 79 नंबर है, what is the design designation of 420 into five nine four M M size paper as per B I S. B I S के अनुसार 420 गुणे पाँच सौ चौरानवे मिलीमीटर के आकार का कागज़ का पदनाम है, तो ये होता है A two size. Correct answer B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिया है what is the percentage of oxygen in atmospheric gases. वायुमंडलीय गैसों में ऑक्सीजन की प्रतिशत कितना होता है? तो आप सभी को पता है जो प्रतिशत होती है वो zero point two zero nine nine correct answer हो जाएगा। तो यहाँ परसेंटेज में न देकर ये दशमलव में दिया है। परसेंटेज में बात करें तो बीस दशमलव नौ परसेंट होता है। अब यहाँ दशमलव में दिया है तो इसको जब हम लोग कन्वर्ट करेंगे, देखिए कन्वर्ट भी मैं कर दे रहा हूँ, zero point two zero nine nine ऐसे दिया है। अब इसको हम लोग अगर कन्वर्ट करेंगे दस हज़ार भाग में तो कितने बाद में दसवा सौवा हज़ारवा दस हज़ारवा, तो दो जीरो नौ नौ बटा में दस हज़ार हो जाएगा गुणे सौ। अब देखिए इसको कटाइए, दो जीरो से दो जीरो कटेगा और जब सौ से भाग देंगे तो ये बीस दशमलव नौ नौ आएगा, यानी कि इक्कीस परसेंट आपको पता है कि ऑक्सीजन की वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस की प्रतिशत होती है, तो इक्कीस परसेंट में होगा। और वही अगर कन्वर्ट करें तो एक जीरो पॉइंट टू वन आएगा, जो कि ये किस में होगा, दशमलव में होगा। तो यहाँ दशमलव में दिया है, भले प्रतिशत में पूछ दिया है। तो इस प्रकार हम लोग अस्सी क्वेश्चन कर लिए जो कि draftman civil के फर्स्ट ईयर के क्वेश्चन थे, जो कि सीबीटी एग्जाम में अभी रिसेंटली जो पेपर हुआ था उसका है। यदि आपका भी पेपर है तो ये अच्छे से तैयारी करके जाइएगा जो मैं इस वीडियो में बताया हूँ। और ये पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप टेलीग्राम ऑलरेडी यूज कर रहे होंगे तो सर्च करिएगा success career, success career, C U double S D sorry S U double C E double S C A R double E R, success career आपको सर्च करने पे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, या लिंक दे, दे दूंगा, वहाँ से आप लोग ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। उसके अलावा आपको मुझे पर्सनली कुछ भी सजेशन चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। इंस्टाग्राम की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।